Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Recent Advances of DRT Part Second. Recent advances में आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है magnetic resonance imaging M R I M R I. जैसा कि हमारे रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में बहुत सारे डायग्नोस्टिक प्रोसीजर होते हैं। Diagnostic procedure that means disease conditions को डायग्नोस करना। हमने यहाँ पे एक्सरे की बात की, सीटी स्कैन की बात की, एक्सरे में भी हमने फ्लोरोस्कोपी और मेमोग्राफी और स्पेशल रेडियोग्राफी के बारे में डिस्कस किया। जैसे अपन रिसेंट एडवांसेज में आते हैं तो यहाँ पे अपनी सोनोग्राफी के बारे में अपन बात की थी, सीटी स्कैन, कंप्यूटर टोमोग्राफी के बारे में अपन ने बात की। दैट मीन्स कि सारे डायग्नोस्टिक प्रोसीजर हैं अलग अलग बॉडी ऑर्गन के अकॉर्डिंग स्पेसिफिक डायग्नोस्टिक प्रोसीजर और उनका प्रिंसिपल, दैट मीन्स कि वो किस प्रिंसिपल पे काम कर रही हैं, कौन सी रेडिएशंस वो काम में ले रहे हैं, कौन सी मशीन्स वहाँ पे काम में ली जा रही हैं, इन सब के बेस पे इन डायग्नोस्टिक प्रोसीजर को हमने स्टडी किया। तो जैसा कि अगर अपन यहाँ पे बात करें रेडिएशन का बेस, तो अपना जो एक्सरे और जो सीटी था, ठीक है, जो एक्सरे, सीटी, फ्लोरोस्कोपी, मेमोग्राफी, यहाँ पे हम एक्स रेज रेडिएशन काम में लेते हैं। अपना एक प्रोसीजर आया इसके बाद में सोनोग्राफी, ठीक है, यूएसजी अल्ट्रासोनोग्राफी नाम से पता चल रहा था यहाँ पे अपने को, और हमने यहाँ पे स्टडी भी किया था कि यहाँ पे अल्ट्रासाउंड वेव्स हम काम में लेते हैं किसी भी बॉडी ऑर्गन के डिजीज़ कंडीशन को डायग्नोस करने के लिए। अब अपने पास जो यहाँ पे आज का जो अपना डायग्नोस्टिक प्रोसीजर है M R I magnetic resonance imaging, तो यहाँ पे अपने पास एक मैग्नेटिक वर्ड आ रहा है और इसी से हम ये चीज़ समझेंगे कि यहाँ पे दैट मीन्स कौन सी रेडिएशन काम में ली जाएंगी, कौन सा फील्ड होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका जो चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय जो धाराएं हैं, मैग्नेटिक वेव्स है, वो काम में ली जाती हैं किसी भी बॉडी ऑर्गन के डिजीज़ कंडीशन को डायग्नोस करने के लिए। तो जो मेन चीज़ है दैट मीन्स अगर किस कोई भी आपको इन तीन चार प्रोसीजर जो आपकी सीटी है, सोनो है, एक्सरे है या फिर एमआरआई है, अगर यहाँ पे प्रिंसिपल की बात की जाए तो सबसे मेन चीज़ आती है इनकी रेडिएशंस। दैट मीन्स सीटी और एक्सरेज के अंदर हम एक्सरे काम में लेते हैं, यूएसजी के अंदर हम अल्ट्रासाउंड वेव्स काम में लेते हैं और मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग एमआरआई में हम मैग्नेटिक वेव्स काम में लेते हैं।
अब जैसा कि बात की जाए कि जो अपनी एक्सरेज इमेज बनाती हैं, ठीक है, वो अपनी किस तरीके से बनाती हैं, that means वो बॉडी को पेनिट्रेट करके जाती है और वहाँ पे अपना प्रिंसिपल फोटोग्राफिक इफेक्ट काम में आता है। अपन ने बात की अल्ट्रासाउंड वेव्स की, तो अल्ट्रासाउंड वेव्स में अल्ट्रासाउंड वेव्स बॉडी के अंदर जाती है और टकरा के वापस आती है, फिर उनको डिटेक्ट किया जाता है, उनकी वेलोसिटी वगैरह, उनकी इंटेंसिटी वगैरह, उससे आपकी मशीन आपको इमेज क्रिएट करके देती है। तो अपने दिमाग में एक सवाल आता है कि अब एमआरआई में क्या होगा, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग में क्या होगा, पेनिट्रेट होके जाएंगी या फिर रिफ्लेक्ट होके वापस आएंगी या फिर कोई नया प्रिंसिपल हम यहाँ पे काम में लेंगे। तो इन सब चीज़ों के बारे में, that means principal के बारे में, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग के इंट्रोडक्शन के बारे में, इसके कंपोनेंट्स के बारे में, इसकी इमेजिंग टेक्निक के बारे में हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये जो अपने रिसेंट एडवांसेस के टॉपिक है, फॉर एग्जांपल जो आपका सीटी स्कैन है, या फिर अपन बात करें यहाँ पे एमआरआई की, इतने वाइड टॉपिक है कि अगर हमको, हम इनको स्टडी करने लग जाएं तो अपना पूरा सिलेबस, that means पूरा सिलेबस एक तरफ और एक तरफ सीटी है, या फिर पूरा सिलेबस एक तरफ और एक तरफ अपना एमआरआई है। बट अपन इनको इतना ही पढ़ेंगे जितना कि अपने एग्ज़ाम्स में अपने पूछा जाता है। जैसा कि हम एक्सरेज के बारे में पढ़ते हैं तो हम हर चीज़ को डिटेल में पढ़ते हैं वहाँ पे, because जो अपना यहाँ पे डिपार्टमेंट या फिर अपना जो यहाँ पे सिलेबस है उसमें मेन इंपॉर्टेंट अपना एक्सरे आता है। इस वजह से हम उसके हर एक मशीन के एक छोटे छोटे कंपोनेंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं, उसके हर एक व्यू के बारे में डिस्कस करते हैं, उसकी हर एक पोजीशन के बारे में डिस्कस करते हैं। बट जो अपना सीटी है, एमआरआई है, इनके बारे में अपने को पता होना चाहिए अकॉर्डिंग टू our department, अपने डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसी वजह से इनके बारे में हम केवल यहाँ पे सुपरफिशियली पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे इंट्रोडक्शन की। Now we will discuss about the introduction of magnetic resonance imaging MRI. The magnetic resonance imaging MRI is an imaging technique developed by Paul C. Lauterbur in 1970 at New York, USA. सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं कि ये जो टेक्निक है, ये तो अपने को पता चल गया कि ये इमेजिंग टेक्निक है, that means एक डायग्नोस्टिक प्रोसीजर है जिसमें हम बॉडी ऑर्गन्स की इमेजेस लेंगे, ठीक है। बट इसको डिस्कवर किसने किया, सबसे पहले किसने इसको डेवलप किया, उसके बारे में अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे।
Developed by Paul C Lauterbur, scientist जिसका नाम था पोल सी लोटरबर, जिसने 1970 में न्यूयॉर्क यूएसए में इस इमेजिंग टेक्निक का डेवलपमेंट किया, इन्वेंशन किया, इसको डिस्कवर किया। ठीक है, अर्लियर that means इससे पहले 1970 से पहले, in 1946 Bloch and Edward started studying the magnetic field techniques and named it as NMR, nuclear magnetic resonance. तो जैसा कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि अपनी जो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग है, हम यहाँ पे मैग्नेटिक वेव्स काम में लेंगे, मैग्नेटिक फील्ड काम में लेंगे। That means जो मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक्स हैं, मैग्नेट से रिलेटेड जो टेक्निक्स है, हम वो वहाँ पे काम में लेंगे। तो जब इन टेक्निक्स की बात की जाए तो अर्लियर इन 1946, that means 1970 से पहले 1946 के अंदर ब्लॉक एंड एडवर्ड ने मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक्स के बारे में स्टडी करना स्टार्ट कर दिया था। ठीक है, और उन्होंने उस स्टडी that means वो जो मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक की वो जो स्टडी कर रहे थे उसको उन्होंने एक स्पेसिफिक नाम दिया था और वो नाम था N M R, nuclear magnetic resonance. ठीक है, बाद में that means further बाद में ये जो आपकी जो टेक्निक थी यहाँ पे न्यूक्लियर मैग्नो-, मैग्नेटिक रेजोनेंस, इसी टेक्निक को एमआरआई में काम में लिया गया। तो that means अगर अपन बात करें यहाँ पे प्रिंसिपल के, तो अपना जो बेसिक प्रिंसिपल है वो इसका है एनएमआर। एमआरआई का बेसिक प्रिंसिपल क्या होगा? एनएमआर। अगर ब्लॉक एंड एडवर्ड इस मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक की स्टडी नहीं करते तो आगे फिर पोल सी लोटरबर्ग के लिए एमआरआई टेक्निक को खोजना थोड़ा कठिन था। NMR is first described in solids and later on water is used for experiment. अगर अपन एनएमआर की बात करें तो सबसे पहले एनएमआर की जो स्टडी की गई थी या फिर इसको जब डिस्क्राइब करते थे, ये जो टेक्निक थी, इसकी जो थ्योरीज थी, इसके जो डेरिवेशन थे, उन सबको सबसे पहले जब डिस्क्राइब किया गया था तो पहले सॉलिड्स पे किया गया था, बाद में धीरे-धीरे उन पे और एक्सपेरिमेंट करके और स्टडी करके इनको वाटर पे भी यूज़ किया गया। Later on NMR is replaced by the technique MRI. That means कि 1946 में ब्लॉक एंड एडवर्ड ने एक टेक्निक खोजी, मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक, जिसका नाम उन्होंने एनएमआर रखा, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस। फिर बाद में 1970 में पोल सी लोटरबर्ग ने मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग को खोजा और जब उसने मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग को खोजा तब एनएमआर को, that means जो न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस थी, इसको रिप्लेस कर दिया गया किससे? मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग से। That means Paul C Lauterbur ने यहाँ पे जो आपकी एनएमआर की जो टेक्निक थी उसको रिप्लेस कर दिया था एमआरआई से।
ठीक है, तो यहाँ पे अपन बात करते हैं केवल और केवल मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक्स के बारे में, और इन मैग्नेटिक फील्ड टेक्निक्स के बारे में स्टार्टिंग में बताया था ब्लोक एंड एडवर्ड ने, और फिर बाद में बताया था पॉल सी लोटरबर्ग ने 1970 में। तो अगर अपन बात करें मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग के प्रिंसिपल की, इसके सिद्धांत की, कि किस प्रिंसिपल पे ये मशीन या फिर ये इमेजिंग टेक्निक यहाँ पे वर्क करती है, तो इसका प्रिंसिपल आता है अपना N M R. Now we will discuss about the principle of M R I. Magnetic resonance imaging के प्रिंसिपल की अब अपन यहाँ पे बात करते हैं। मैंने पहले भी बताया आपको कि एम आर आई से पहले एन एम आर खोजी गई, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस, और एम आर आई का प्रिंसिपल क्या है, एन एम आर ही है। M R I is based upon the principle of nuclear magnetic resonance. M R I N M R के प्रिंसिपल के बेस पे वर्क करती है। अब अपन बात करते हैं कि एन एम आर में क्या आते हैं, ठीक है, या फिर एन एम आर के मेन क्या सिद्धांत है जो अपने एम आर आई में काम में लिए गए। The two basic principles of N M R और mean that means N M R के दो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जिनको हम M R I imaging technique में काम में लेते हैं। वैसे अगर अपन बात करें तो अपन डायरेक्ट बोल सकते हैं कि एम आर आई आपके इन दो प्रिंसिपल्स पे वर्क करती है, बट नहीं, because M R I work करती है एन एम आर पे और एन एम आर के ये दो प्रिंसिपल हैं, सो इनडायरेक्टली एम आर आई इन दोनों प्रिंसिपल्स पे बेस्ड है। अब ये दो प्रिंसिपल हैं क्या, इनके बारे में बात करते हैं। Atoms with an odd number of proton and neutron have spin. That means कि ऐसे एटम्स जिनमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन्स की संख्या क्या हो, ओड हो। ओड और इवन की बात करें अपन, सम और विषम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि एटम्स, ऐसे एटम्स जिनमें प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की संख्या ओड होती है, उनका एक स्पिन होता है। स्पिन का मतलब यहाँ पे that means आपको पता है कि एटम्स के अंदर प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स क्या करते हैं, रोटेट करते हैं, और जब रोटेट करते हैं तो वहाँ पे स्पिन मोमेंटम प्रोड्यूस होता है। जब इनकी संख्या क्या होगी, इवन होगी, तो क्या करेंगे ये एक दूसरे के स्पिन मोमेंटम को कैंसिल कर देंगे। बट अगर इनकी संख्या ओड होगी तो जो आपका एटम का जो टोटल स्पिन होगा वो आपको मिलेगा वहाँ पे, because odd में एक जो लास्ट में स्पिन बचेगा वो कैंसिल नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे इस थ्योरी को समझाते हुए एनएमआर ने बताया कि ऐसे एटम जिनके अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की संख्या ओड होती है वहाँ पे आपको रिजल्टेंट that means अंत में एक स्पिन जरूर मिलेगा, ठीक है। दूसरा प्रिंसिपल है ए मूविंग इलेक्ट्रिक चार्ज।
आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव प्रोड्यूसेस मैग्नेटिक फील्ड। दूसरा प्रिंसिपल एनएमआर ये बताता है कि कोई भी मूविंग इलेक्ट्रिक चार्ज, चाहे वो पॉजिटिव हो और चाहे वो नेगेटिव हो, प्रोड्यूसेस मैग्नेटिक फील्ड। वो क्या करता है? चुंबकीय क्षेत्र को उत्पन्न करता है। ये एनएमआर का दूसरा प्रिंसिपल था। और इन्हीं दोनों प्रिंसिपल के बेस पे अपनी जो एमआरआई टेक्निक है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग टेक्निक है, वो वर्क करती है। अब किस तरीके से वो वर्क करती है इसके बारे में अपन बात करते हैं। तो इससे डिस्कस करने से पहले अपन ये बात करेंगे इवन कॉन्फ़िगरेशन और ओड कॉन्फ़िगरेशन। That means अभी जो अपन ने फर्स्ट प्रिंसिपल पे बात की कि अगर ओड नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं तो स्पिन होता है। अब अपन बात करते हैं अगर इवन हो तो क्या होगा। इवन कॉन्फ़िगरेशन अगर होता है किसी भी एटम का तो वहाँ पे क्या होगा, cancel the spin rotation of each other. मैंने आपको बता दिया कि वो एक दूसरे का स्पिन रोटेशन कैंसिल कर देते हैं। जैसा कि अपन केमिस्ट्री के अंदर आप लोगों ने जब आप हाइब्रिडाइजेशन पढ़ते हो या फिर जब किसी भी एटम की एनर्जी के बारे में डिस्कस करते हो तो वहाँ पे आप बॉक्सेस बनाते हो और बॉक्सेस के बीच में दो एरो लगाते हो। एक एरो होता है आपका ऊपर की तरफ और एक एरो होता है आपका नीचे की तरफ, और वो क्या करते हैं कि वो दोनों एरो स्पिन को रिप्रेजेंट करते हैं और वहाँ पे दोनों एक दूसरे के स्पिन को कैंसिल करते हैं। बट अगर ओड नंबर होता है, ये बात हो रही है इवन की, बट अगर वहाँ पे ओड नंबर में होता है तो लास्ट में एक बॉक्स में आपके पास केवल एक ही साइन बचता है, that means वहाँ पे नेट स्पिन आपको मिलता है। तो उसी की बात की जा रही है यहाँ पे कि इवन कॉन्फ़िगरेशन के अंदर सारे के सारे स्पिन रोटेशन एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं, so no magnetic effect is produce. तो इस वजह से वहाँ पे कोई भी मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं होता है। अब अपन बात करें ओड कॉन्फ़िगरेशन की, हैव अ सिंगल स्पिन, वहाँ पे एक सिंगल स्पिन जरूर होगा, so produce magnetic effect and used in MRI. और वहाँ पे क्या होगा, magnetic effect that means produce होगा और हम उसे MRI magnetic resonance imaging technique में काम में लेते हैं। So this theory explains that, तो ये जो अभी थ्योरी थी अपनी ओड और इवन कॉन्फ़िगरेशन वाली, ये क्या एक्सप्लेन कर रही है। So this theory explains that the charged particle H plus which has a only single proton positively charged produces a net spin and creates images of internal structure when magnetized. अब आपकी ये थ्योरी आपको बताती है कि जो पार्टिकल अपना H plus है जो कि चार्ज्ड है और जिसमें एक ही प्रोटॉन है, which has a only single proton positively charge, जिसमें positively charge single proton, that means यहाँ पे ओड नंबर हुआ, प्रोड्यूसेस ए नेट स्पिन, वहाँ पे आपको स्पिन मिलेगा and creates images of the internal structure when magnetized. जब हम इसे मैग्नेटाइज करेंगे तो ये इंटरनल स्ट्रक्चर्स की इमेजेस बताएगा। अब ये इंटरनल स्ट्रक्चर की इमेजेस कैसे बताएगा इनके बारे में भी अपन आगे डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से इमेजिंग टेक्निक अपनी वर्क करती है, तब अपन पता करेंगे यहाँ पे कि H plus जो है वो किस तरीके से इंटरनल स्ट्रक्चर्स की इमेजेस बनाता है या फिर इमेजेस के बारे में आपको बताता है। H plus proton are spinning on their axis and creating a magnetic field and having a spin angular momentum denoted by I. That means कि जो H plus proton है, जहाँ पे ओड नंबर में आपको प्रोटॉन है, केवल एक ही प्रोटॉन है वहाँ पे, proton are spinning on their axis, वो अपनी एक्सिस पे क्या करेंगे, स्पिन करेंगे। स्पिन का मतलब क्या होता है, रोटेट करना, ठीक है। Spinning on their axis and creating a magnetic field, और क्या करेंगे, एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेंगे, क्योंकि अपना जो एनएमआर का दूसरा प्रिंसिपल है वो क्या कर रहा है कि मूविंग इलेक्ट्रिक चार्ज, ठीक है, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। ऑब्वियसली बात है, तो यहाँ पे प्रोटॉन क्या आपका पॉजिटिव चार्ज रोटेट कर रहा है, that means ये मूव कर रहा है, और अगर मूव करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पे प्रोड्यूस होगा and creating a magnetic field, magnetic field create होगा and having a spin angular momentum, और उसके पास में क्या होगा, एक स्पिन एंगुलर मोमेंटम होगा जिसे हम आई से डिनोट करते हैं। If the even number of proton present in the nucleus, अगर किसी भी न्यूक्लियस में even number of protons present है, then they, then every proton should be pair, तो वहाँ पे प्रोटॉन क्या होगा, पेयर्ड होगा, one positive up and one positive down, जैसा कि हम हाइब्रिडाइजेशन या फिर ऑर्बिटल एनर्जी के अंदर इंडिकेट करते हैं, इनको डिस्क्राइब करते हैं। So these proton spin cancel each other, तो ये प्रोटॉन्स क्या करेंगे, एक दूसरे के स्पिन्स को कैंसिल कर देंगे, net magnetic field is zero, और वहाँ पे आपको resultant magnetic field, that means total magnetic field की वैल्यू कितनी मिलेगी, जीरो मिलेगी। But if there is an odd number of proton, अगर प्रोटॉन की संख्या कितनी है, ओड है in the nucleus, then they will not cancel each other, तो वो एक दूसरे को कैंसिल नहीं करेंगे, and gives a net magnetic field, और वहाँ पे एक आपको रिजल्टेंट में नेट मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा, उसे हम क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट बोलेंगे, एम डी एम। तो यहाँ पे जो अपन प्रिंसिपल की बात कर रहे हैं, प्रिंसिपल में बार-बार एक ही बात आपको बताई जा रही है कि ओड नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं वो स्पिन प्रोड्यूस करते हैं, एंगुलर मोमेंटम प्रोड्यूस करते हैं, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस करते हैं, और जो भी आपका मूविंग चार्ज होता है, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो या फिर वो नेगेटिव चार्ज हो, ये क्या करता है, हमेशा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। और इसी प्रोसेस को हम एमआरआई की जो इमेजिंग टेक्निक है उसमें काम में लेते हैं।
अब होता क्या है कि अपनी जो ह्यूमन बॉडी है उसमें सेवेंटी टू एट्टी परसेंट क्या है, वाटर प्रेजेंट है, और वाटर में आपको पता है कि एच प्लस आयन होता है। इसीलिए हमने यहाँ पे बार बार बात की है केवल और केवल एच प्लस के। हम एग्जाम्पल में और भी दूसरा आयन ले सकते थे यहाँ पे, या फिर दूसरा ऐसा एटम ले सकते थे जिसमें ओड नंबर ऑफ प्रोटॉन हो, बट यहाँ पे हमने एच प्लस के बारे में इसलिए डिस्कस किया बिकॉज अपनी ह्यूमन बॉडी के अंदर seventy two eighty percent water पाया जाता है, उसमें भी एच प्लस आयंस पाए जाते हैं। दैट मीन्स इसी के बेसिस पे अपनी एम आर आई होती है। दैट मीन्स बॉडी ऑर्गन्स के इंटरनल स्ट्रक्चर्स की इमेजेस आपको मिलती है। The magnetic dipole moment in H plus atom is found in large number. H plus के अंदर मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा because in human body, human body में सत्तर परसेंट लगभग क्या होता है, वाटर होता है, in which eighty percent hydrogen molecule exist. और जो सत्तर परसेंट जो वाटर है ह्यूमन बॉडी में, उसमें से भी एट्टी परसेंट उनमें क्या होता है, एच प्लस आयंस पाए जाते हैं। दैट मीन्स हाइड्रोजन मॉलिक्यूल पाया जाता है, और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर एच प्लस आयन आपको मिलेगा। तो दैट मीन्स कि ये जो टेक्निक है, जो एन एम आर की जो प्रिंसिपल्स हैं, ये जो दो प्रिंसिपल हैं, ये ऑब्वियस सी बात है जो ह्यूमन बॉडी ऑर्गन्स हैं उन पे अप्लीकेबल होंगे यहाँ पे, क्योंकि ह्यूमन बॉडी ऑर्गन में एच टू मॉलिक्यूल बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है। Therefore we use hydrogen for imaging, इसीलिए हम इस हाइड्रोजन को इमेजिंग के लिए काम में लेते हैं। The magnetic dipole moment is related to the spin angular moment. अपन ने बात की दो एंगुलर मोमेंटम की, यहाँ पे एक स्पिन था अपना और एक मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट था। इन दोनों के एक रिलेशन की बात करते हैं। वैसे ये रिलेशन आप लोगों ने फिजिक्स में ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। होता क्या है रिलेशन, ये आप देख लो। Gamma is equal to mu upon I into H upon two pi, ठीक है। अब यहाँ पे म्यू क्या है, M D M, magnetic dipole moment, gamma gyromagnetic ratio और I spin angular momentum. Basic physics है ये, एक बार इसको पढ़ के देखना, मिलेगी आपको कहीं ना कहीं। फिर भी अगर ये बेसिक फिजिक्स आपको नहीं समझ आती है then you will ask me, मैं आपको इनके बारे में बता दूंगा। छोटे छोटे टॉपिक हैं ये, magnetic dipole moment, gyromagnetic ratio, spin angular momentum. यहाँ पे एच क्या है, एच की प्लांक कांस्टेंट सुना होगा आपने नाम, बहुत बार अपन फिजिक्स में मैग्नेटिज्म के अंदर डेरिवेशन में इसको डिस्कस करते हैं।
तो दैट मीन्स यहाँ पे एक ही रिलेशन है, रिलेशन के बारे में बताना ज़रूरी है बिकॉज अपन दोनों की बात कर रहे हैं, यहाँ पे स्पिन एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहे हैं और मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की भी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में अपन ने दो चीज़ों के बारे में मेनली पढ़ा है यहाँ पे। एक तो अपना introduction magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging किस पे डिपेंड करती है। It works on the N M R, nuclear magno-, magnetic resonance. और एन एम आर के दो बेसिक प्रिंसिपल हैं कि ओड नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं वहाँ पे स्पिन मिलता है आपको, और जो मूविंग चार्ज होते हैं वहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक, दैट मीन्स कोई भी इलेक्ट्रिक मूविंग चार्ज है वहाँ पे, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। और यहाँ पे प्रिंसिपल में हमने एग्जांपल लिया H प्लस आयन का। H प्लस आयन में केवल एक ही प्रोटॉन होता है, दैट मीन्स वो ओड नंबर में हुआ, इस वजह से वहाँ पे आपको स्पिन भी मिलेगा, एंगुलर मोमेंटम भी मिलेगा, मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगा। और इसी को हम इमेजिंग टेक्निक में काम लेते हैं। अपने को ह्यूमन बॉडी की इमेज लेनी है, दैट मीन्स ह्यूमन बॉडी के इंटरनल स्ट्रक्चर्स की इमेज लेनी है। और ह्यूमन बॉडी के अंदर seventy to eighty percent water present होता है, जिसमें से eighty percent H two molecules, that means hydrogen के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। तो हाइड्रोजन में H प्लस आयन आपको वहाँ पे मिलेगा, और H प्लस आयन होने की वजह से हम क्या करेंगे, उसे मैग्नेटाइज करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड में ले जाएंगे इनको और मैग्नेटाइज करेंगे। और मैग्नेटाइज करने के बाद में हम इसकी इमेजेस के बारे में पता करेंगे, बिकॉज जो H प्लस आयन है उसके पास स्पिन एंगुलर मोमेंटम भी, स्पिन एंगुलर मोमेंटम भी है और मैग्नेटिक डायपोल मोमेंटम भी है, जिससे वहाँ पे वो जल्दी से मैग्नेटाइज हो जाएगा और अपने को इंटरनल स्ट्रक्चर की इमेजेस के बारे में बताएगा। Okay, thank you.